गाइस आज मैं जो आपको बताने वाला हूँ, इसके बाद जो आपका जो स्मार्टफोन है ना, नॉर्मली लोगों का फ़ोन डेढ़ दो साल तक अच्छे से चलता है, उसके बाद प्रॉब्लम्स क्रिएट होना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन गाइस इस वीडियो में मैं आपको जो चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको software update इसमें बहुत ज़्यादा रोल निभाता है। तो software update कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, किस टाइम में software update करना बंद कर देना चाहिए, ये सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। और software update अगर आप एक टाइम की बात करते हो अपने फ़ोन में तो आपके फ़ोन को बहुत बुरा इफेक्ट पड़ता है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इससे गाइस आपका जो फ़ोन है ना वो लॉन्ग टाइम तक सालों साल चलेगा और आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपके पास कोई भी कंपनी का स्मार्टफोन है, आप इस वीडियो को देख सकते हो। सबसे पहले बात करें अगर आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, अगर गाइस आपका फ़ोन अच्छा खासा प्राइस का फ़ोन है, मान लो आपका फ़ोन पच्चीस हज़ार रुपये का फ़ोन है और जैसे सैमसंग का स्मार्टफोन है, हम लोगों को सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलता है और दो मेजर अपडेट देखने को मिलता है जनरली। तो यहाँ पे गाइस मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपका जो फ़ोन है वो एंड्रॉयड 10 के साथ लॉन्च हुआ है तो आपको एंड्रॉयड 11 का software update करना है, लेकिन 12 का software update नहीं करना है। और वहीं पे गाइस अगर आपका फ़ोन जो है आपने खरीदा एंड्रॉयड 12 के साथ आया है आपके पास, तो आपको 13 कर लेना है, लेकिन 14 अगर मिलता है तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। वही सेम चीज़ गाइस यहाँ पर सिक्योरिटी पैच में भी आपको अपनाना है। अगर गाइस मान लीजिए अगर आपके पास एंड्रॉयड 12 के साथ फ़ोन आया और एंड्रॉयड 13 तक आप सिक्योरिटी पैच अपडेट कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर वहीं पे गाइस अगर आप 14 तक करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन अगर आप 14 के बाद सिक्योरिटी पैच अपडेट करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा problem आने वाली है। तो गाइस सिर्फ एक मेजर अपडेट आपको करना है और कोशिश करना है कि एक मेजर अपडेट के बाद तक ही थोड़ा बहुत सिक्योरिटी पैच अपडेट करो, उसके बाद से तुरंत पूरा चीज़ बंद कर दो अपडेट करना। क्योंकि गाइस यहाँ पे मैं आपको रीज़न भी बताने वाला हूँ। यहाँ पे होता क्या है, हमारा जो स्मार्टफोन है, मान लीजिए हम आज फ़ोन खरीद रहे हैं, लेकिन दो साल बाद गाइस वो जो हमारा फ़ोन है उसका जो हार्डवेयर है वो हम लोगों को नया software मिलेगा, तो उसको एक्सेप्ट करने के लिए कैपेबल होगा, उसको रन करने के लिए कैपेबल होगा या फिर नहीं होगा, ये बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है। तो मान लीजिए गाइस अगर हमारा फ़ोन अभी दो साल पहले हम लोगों ने लिया था और आज 2022 में कोई नया software update आ रहा है तो वो आज के हिसाब से आएगा, आज के हिसाब से नए नए चीज़ें लेकर आएगा। लेकिन गाइस कभी-कभी हमारा जो हार्डवेयर है, हमारा जो अभी फ़ोन है वो नए चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर पाता, कैपेबल नहीं होता इतना ज़्यादा हार्डवेयर कि वो बहुत अच्छे से रन कर पाए। अगर अच्छे से रन भी करेगा तो बीच-बीच में आपको लैग वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि problem कर सकता है। यही लैग वगैरह बाद में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो फिर फ़ोन को यूज़ करने का मन नहीं करता हम लोगों को। एग्जाम्पल गाइस आप मेरे वीडियोज़ उठाकर देख सकते हो, पिछले कमेंट्स वगैरह भी देख सकते हो। लोगों को सैमसंग के स्मार्टफोन में ना अभी बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। उन्होंने एक मेजर अपडेट किया, टेन के साथ खरीदा था, इलेवन में अपडेट किया, कोई भी दिक्कत नहीं आई, छोटी मोटी बग वगैरह आए वो ठीक हो गए।
उसके बाद गाइस अगर अभी हम लोगों को 12 प्रोवाइड हुआ है, 12 के बाद गाइस जिन्होंने भी 12 software update किया, उसके बाद नया सिक्योरिटी पैच अपडेट आया, उसको करने के बाद सबको किसी का डिस्प्ले पूरा ख़राब हो जा रहा है, किसी का मदरबोर्ड पूरा ख़राब हो जा रहा है। मतलब गाइस यहाँ पे बारह हज़ार रुपये डिस्प्ले चेंज करवाने के लग रहे हैं, मदरबोर्ड चेंज करवाने के लिए लग रहे हैं। और वहीं पर अगर आपका फ़ोन कर्व डिस्प्ले वाला फ़ोन है तो आपको अट्ठारह हज़ार रुपये लगेंगे, तो बहुत ज़्यादा problem हो सकती है। तो गाइस इस वीडियो से बस एक ही चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप एक साल के बाद software update नहीं करते हैं अपने फ़ोन का कोई भी, तो आपका फ़ोन बहुत अच्छे से चलेगा। इसमें भी गाइस कुछ कंडीशन होते हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि गाइस अगर आपके फ़ोन में software update आपने नहीं किया, कुछ problem आ रही है जो बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है, तो उस कंडीशन में गाइस आप software update कर लेना। पहले इधर उधर पता कर लेना कि अपडेट के बाद सब कुछ सही है या फिर नहीं है, तो आप कर सकते हो। और वहीं पे गाइस अगर आपको बहुत ज़्यादा मन है नया software update, नया मेजर चीज़ आपको एक्सप्लोर करना है, उसको देखना है, आपको यूज़ करना है, तो गाइस मैं आप लोगों से एक ही सजेशन दूंगा आप लोगों को कि गाइस पहले किसी का रिव्यू देख लो, हमारा रिव्यू देख लो, या फिर किसी फ्रेंड से पूछ लो उसने अपडेट किया है तो क्या सेम फ़ोन अगर उसके पास है जो आपके पास होगा, या फिर किसी का वीडियो देख लो यूट्यूब में, वो आपको बता देगा सही जेन्युइन कोई बंदा अगर आपको यूट्यूब में लगता है तो उससे पूछ लो कि भाई क्या सही में ये software update करने के बाद problem तो नहीं आ रही है, मैं करना चाहता हूँ, अगर मैं करूँगा मुझे कोई दिक्कत तो नहीं आएगी। ये सारा कुछ आपको पता करना पड़ेगा। अगर गाइस अगर आप बिना पता करे software update कर लेते हो तो ज़रूर गाइस आप दिक्कत में पड़ोगे, जैसा कि यहाँ पे अभी बहुत सारे लोग अड़ गए हैं। और मैंने वीडियो बना के भी लोगों को बता दिया था कि software update आपको नहीं करना है, बहुत problem हो रही है, लेकिन जिन्होंने मेरा वीडियो देखा उन्होंने नहीं किया और वो आज बहुत खुश हैं। लेकिन जिन्होंने वीडियो नहीं देखा या फिर वीडियो को इग्नोर किया, उन्होंने उनको बहुत ज़्यादा problem आ रही है। और मेरे पास अब मैसेज आ रहे हैं कि आपने बोला था लेकिन हमने कर दिया, अब बहुत ज़्यादा problem आ रही है, प्लीज़ solution बताइए। तो ये वाला सीन क्रिएट हो जाता है गाइस। मैं आप लोगों से बहुत अच्छे से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं किसी का भी फ़ोन ख़राब हो ये नहीं चाहता, क्योंकि गाइस डिस्प्ले या फिर मदरबोर्ड ये सारा कुछ चेंज करने में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, दस बारह हज़ार रुपये बहुत बड़ी रकम होती है गाइस। तो अगर आप चाहते हो कि आपका फ़ोन अच्छा चले लंबे समय तक, आपका फ़ोन चार पाँच साल पूरा पैसा वसूल चले, तो डेफिनेटली गाइस आपको एक साल के बाद बेफिक्र होकर software update नहीं करना चाहिए। अगर बहुत मन है तो मैंने आपको बताया पहले उसके बारे में थोड़ा सा एक्सपीरियंस ले लो, इधर उधर से कैसा चल रहा है, problem तो नहीं कर रहा है, उसके बाद ही आपको अपडेट करना है। चाहे वो एक छोटा सा सौ दो सौ एम बी का सिक्योरिटी पैच अपडेट ही क्यों ना हो, उसको भी आपको नहीं करना है। और Android update या फिर बड़े मेजर अपडेट से तो ज़्यादा problem ये लोग छोटे-छोटे जो अपडेट होते हैं ना ये करते हैं। अब उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में, ये चीज़ का पूरा ध्यान रखना है आपको गाइस। अगर आप software update कर रहे हो, आपने पता कर लिया कि कहीं भी किसी को भी problem नहीं आ रही है, चाहे वो आपका फर्स्ट मेजर software update हो या फिर सेकंड हो, आपने पता कर लिया दूसरे को problem नहीं आ रही मतलब मुझे भी नहीं आएगी। लेकिन गाइस आपको इस बात का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। अगर आप software update करते हो तो आपका इंटरनेट कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। अगर software update करने के थ्रू अगर आपका इंटरनेट थोड़ा भी थोड़ा देर बंद हो जाता है या फिर कम ज़्यादा होता है, problem करता है, अगर आपका अपडेट रुक जाता है तो समझ लो गाइस अगर आप उसको इंस्टॉल करोगे, आपने डाउनलोड तो कर लिया लेकिन आपको उसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं करना है, मैं आपको सजेशन दूंगा। क्योंकि अगर internet speed स्लो हुआ या फिर दिक्कत किया, बीच बीच में रुक के आपका जो software है वो डाउनलोड हुआ, तो उसमें बग्स आ जाते हैं, कुछ कुछ चीज़ मिसिंग हो जाती है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा सिर्फ गाइस, सर्विस सेंटर वाले भी ये चीज़ बोलते हैं, कंपनी भी ये चीज़ सजेस्ट करती है कि अगर आप कभी भी software update करते हो तो आपको वाईफाई लेना चाहिए, राउटर वगैरह से आपको करना चाहिए। और आप जब software update स्टार्ट भी करते हो तो वहाँ पे आपको सजेशन आता है कि आपको वाईफाई से करना चाहिए। कई लोग डाटा से कर देते हैं छोटा अपडेट समझ के, या फिर मेरे पास इतना जीबी है मैं कर लेता हूँ ये समझ के। ऐसी भूल नहीं करना है गाइस, क्योंकि आपका मेन डाटा भी कभी कभी दिक्कत करता है, कभी नेटवर्क गोल हो गया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत करेगा। तो मेक श्योर गाइस आपके एरिया में बहुत अच्छा internet speed है, आप डाटा से भी कर रहे हो तो बहुत अच्छा internet speed है, कोई दिक्कत नहीं कर रहा है, रुक रुक के नहीं चल रहा है, तो गाइस आप डेफिनेटली software update कर सकते हो, उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ऐसा बिल्कुल भी मत करना गाइस कि थोड़ा सा आपने किया उसके बाद पॉज कर दिए उसको, उसके बाद थोड़े देर बाद या कुछ दिन बाद फिर से स्टार्ट कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना चाहिए। आपको सीधे से आपको फट से डाउनलोड करना है बिना रुके। डाउनलोड करने के बाद उसके बाद आपका जब मन करे तब आप उसको इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने का वहाँ पे अलग से ऑप्शन आता है। तो गाइस एक ही बार में आपको डाउनलोड करना है और मेक श्योर internet speed आपको बहुत अच्छा होना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ। अगर आप अभी से इस बात का ख्याल रखेंगे तो गारंटेड गाइस आप यहाँ पे कमेंट में आके थैंक यू बोलने वाले हैं, क्योंकि आपका फ़ोन बहुत अच्छा लंबे समय तक चलेगा और पैसा वसूल चलेगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, छोटी मोटी दिक्कत से आप बच जाएंगे। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.